हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gurukul पर। स्टूडेंट, इस वीडियो की हेल्प से देखेंगे ऐठ ग्रेड अभ्यास पुस्तिका। इस वीडियो में आपको सारा सॉल्यूशन मिल जाएगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। स्टूडेंट, ये पुस्तिका आपको 15 जनवरी से 15 जनवरी को मिलेगी और 6 फरवरी तक इसे भरकर देना है। तो चलिए स्टूडेंट, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके साथ आपके पास सबसे पहले पहुंचे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, अध्ययन एक, भारत में ब्रिटिश सत्ता की स्थापना और विस्तार। तो स्टूडेंट क्वेश्चन फर्स्ट देखिए, प्रश्न क्रमांक पहला, उत्तर उसी के नीचे देख सकते हो रेड कलर में। यूरोपीय व्यापारिक कंपनियां भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करने के विचार से आई थी। साथ ही वे भारत से मिलने वाली कई बेहतरीन चीज़ों पर यूरोपियों में जाकर महंगे दामों पर बेचा करते थे। इससे उन्हें बहुत मुनाफा हुआ करता था। चलिए दूसरा प्रश्न देखिए, प्रश्न क्रमांक दो पढ़ लीजिए, उसका उत्तर आप नीचे देख सकते हो रेड कलर में, वो आपको मैं बड़ा बता रहा हूँ। रेत हॉलैंड वर्तमान नीदरलैंड के निवासी थे। डचों ने भारत में कोरोमंडल समुद्र तट, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में अपनी व्यापारिक कोठियाँ खोली। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न क्रमांक तीस, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किससे व कब की गई? उत्तर देखिए, इसकी स्थापना 1600 ईस्वी के अंतिम दिन महारानी एलिजाबेथ प्रथम की घोषणा पत्र द्वारा हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न क्रमांक चार पढ़ लीजिए, उसका उत्तर आप देख सकते हो रेड कलर में। राजनीतिक प्रतिष्ठा भारत में अंग्रेज जो अंग्रेजी और फारसी ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच संघर्ष का कारण बनी। दोनों का उद्देश्य था अधिक मुनाफा कमाना। ऐसे में उनकी राजनीति और आर्थिक महत्वाकांक्षाओं ने सिर उठा लिया। प्रश्न क्रमांक पांचवा देखिए, प्लासी के युद्ध में युद्ध के क्या परिणाम हुए? उत्तर देखिए, प्लासी के युद्ध बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और ईस्ट इंडिया कंपनी के संघर्ष का परिणाम था। इस युद्ध के अंत महत्वपूर्ण तथा स्थायी परिणाम निकले। उसने बंगाल के तत्कालीन नवाब सरफराज खान को युद्ध में हराकर मार डाला और स्वयं नवाब बन गया। स्टूडेंट, आपको रेड कलर में क्लियर उत्तर दिख रहे होंगे। चलिए प्रश्न क्रमांक छठे की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक छठा देखिए, बक्सर का युद्ध कब व किसके बीच हुआ? उत्तर देखिए, बक्सर का युद्ध 23 अक्टूबर सत्रह में बक्सर नगर के आसपास ईस्ट इंडिया कंपनी के हेक्टर मुना मुनारो और मुगल तथा नवाबों की सेनाओं के बीच लड़ा गया था। चलिए प्रश्न क्रमांक सात देखिए। प्रश्न क्रमांक सात पढ़ लीजिए। इलाहाबाद की संधि की प्रमुख बातें लिखिए। इलाहाबाद की प्रथम संधि रॉबर्ट क्लाइव तथा मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच में 12 अगस्त सत्रह में हुई थी। यह संधि बंगाल के के इतिहास में एक युगांतकारी घटना थी, क्योंकि लाकारांत में इसने उस प्रशासकीय परिवर्तनों की पृष्ठभूमि तैयार कर दी जिससे ब्रिटिश प्रशासनिक व्यवस्था की आधारशिला रखी थी। प्रश्न क्रमांक आठ देखिए, इसका उत्तर नीचे देखिए आप। डलहौजी ने राज्य हड़पने की नीति अपनाई, जिसके कारण भारत के कई प्रदेशों को ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार में मिला लिया गया।
के
प्रश्न क्रमांक नौ देखिए, प्रश्न क्रमांक नौ पढ़ लीजिए, उसका उत्तर आप नीचे देख सकते हो। सहायक संधि की शर्त, वे कोई युद्ध नहीं करेंगे तथा अन्य राज्यों से विचार विमर्श कंपनी करनी। बड़े राज्य अपने राज्य में अंग्रेजी सेना रखेंगे जिसकी कमान अंग्रेज अधिकारियों के हाथों में होगी, जबकि सेना का खर्च राज्य को उठाना होगा। राज्यों को अपने राज्य की राजधानी में एक अंग्रेजी रेजिडेंसी रखना अनिवार्य होगा। चलिए प्रश्न क्रमांक दस देखिए। प्रश्न क्रमांक दस का उत्तर देखिए। प्लासी की लड़ाई के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने वित्त राजस्व की प्रणाली की सहायता से भारत के साथ व्यापार पर एकाधिकार स्थापित कर लिया। यह व्यवसाय ब्रिटिश कंपनी को भारत में सत्ता स्थापित करने में सहायता हुई। स्टूडेंट, ये था आपका सॉल्यूशन। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे।